गिलो फ्रेंड्स मैं रुच्ची आपकी गार्डनार दोस कैसे हैं आप सभी लोग फ्रेंड्स आज मैं आपसे गिलो के बारे में कुछ बाते करूंगी ये जो गिलो की बेल होती है बहुत ही जीली लग जाती है ये ओशदी पूरबग भी है जब डेंगू बुखार होता है तो इसकी जो टहनी होती है उसको लगाने उसको खूटकर खाने से उसका जूस पीने से ही टेंगू बुखार सही हो जाता है देखे ये मेरी गिलो की बेल है इस पर कितने सुन्दर ये सीट्स आ रहे हैं बहुत कम बेलो में ये सीट्स आते हैं और मेरे हां आ रहे हैं जो भी देखता है वो बहुत ही अचम्वित होता है कि आपके इस तरह के बीज बहुत आ रहे हैं बहुत ही सुन्दर लग रहे हैं यह देखें, यह इसके पत्ते हैं, यह इसके सीट्स हैं, ऐसे लग रहा है ना जैसे अंगूर लटक रहे हूँ, तो मैं आज आपको इसको लगाने की बिधी बताते हूँ, आपको कहीं भी इसकी यह डंडी मिल जाए, यह तहनी जो बोलते हैं, यह देखिए फैन्च, यह पहनी को तोड़ कर आप कहीं भी इसको लगा दीजिये बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है इसको पानी की भी बहुत जरुवत नहीं होती है तीन-चार दिन में पानी दे दो तो भी काम चल जाता है बारिश के दिनों में ये उपर तक चड़ जाएगी ये पूरे जाल को कवर कर लेगी वो बहुत ही सुन्दर सुन्दर इस पर पत्ते आएंगे जो कि बहुत ही सुन्दर लगेंगे जाड़ों में खाली इसकी टहनी रह जाती है और इसके पत्ते जो होते हैं सारे खतम हो जाते हैं बुखार में किसी भी तरह का बुखार हो उसमें इसकी डंडी को कूट कर एक गिलास पानी में उबालने से हमारा बुखार शरीर में दर्द खतम हो जाता है यह देखें और कही जगे लग रहे हैं और इसको बहुत बड़े बरतन जरूत में रहिए लिए इनिए कि कितना चोटा सा उन्हें का बरतन था मैंने इसी में देखें गिलो की बिल लग और ये देखिये FRIEND कितनी उच्छी चड़ गई आप इसको किसी भी तरह के बरतल में लगा दीजिए किसी भी तरह के गमले में लगा दीजिए आसानी से चड़ जाएगी तो FRIEND इसको बारिश के महीने में यह जो माई-जून का महीना होता है उसमें लगाएं बहुत आसानी से ग्रू हो जाती है अगर आपको सीट्स मिल जाए तो सीट्स से लगा लीजे और अगर सीट्स ना मिले तो कहीं से भी कैसी भी टहनी हो बस थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए टहनी को लगा लीजे आसानी से आपकी ये गिलो की वेल हो जाएगी तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्रेब करें बाइ फ्रेंड्स